तमाटर की बात अब प्यास की कीमत में बड़ोतरी होने की उमीद है रिपोर्ट में कहा गया है कि अगस की अंत तक इन कीमतों में दोगुनी से ज्यादा बड़ोतरी संभव है आने वाले दिनों में प्यास के दामों में क्या हलचल होने वाली है देखते हैं खास रिपोट अंदर की बात में देश भर में टमाटर की किम्मत आसमान पर है कहीं टमाटर 120 रुपिय किलो बिक रहा है तो कहीं ये 200 रुपिय के पार पहुंच चुका है तो वही अब प्याज की किम्मतों में भी बडोत्री होने का अनुमान जताया गया है एक रिपूर्ट में कहा गया है कि प्याज की किम्मत में रिकोड बडोत्री हो सकती है मौजुदा समय में प्याज की किम्मत ये 28 रुपिय से लेकर 32 रुपिय तक है अगस्ट के अंत में खुदरा बाजार में प्याज की किम्मत में रिकूर्ट बढ़ोत्री हो सकती है ये बढ़ोत्री आपूर्ती में कमी के कारण अगले महने करीब 60-70 रुप्य प्रती किलोग्राम तक बढ़ने की संभाव ना है रिपूर्ट में कहा गया है कि रभी प्याज की शेल्फ लाइप एक दो महने से कम होने के कारण ओपन मार्केट में रभी स्टॉक सितम बर के बजाए अगस्ट के अंतक काफी खटने की उमिद है 15-20 दिनों तक मंदी का मौसम जिससे बजार में आपूर्टी में कभी और उन्ची कीमतों का सामना करने की संभाव ना है प्याज की कीमत में कमी के कारण किसानों ने इस बार कम प्याज की खेती की है इसलिए कम खरिप और रवी उत्पादन के बावजूत इस साल आपूर्टी में बड़ी कमी की संभावना नहीं है ब्यूर रिपोर्ट